प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश में कई महत्वपूर्ण परियोजनाओं पर काम कर रहे हैं। इन परियोजनाओं के समय पर पूरा करने के लिए भी कई प्रकार के दिशा निर्देश प्रधानमंत्री या प्रधानमंत्री कार्यालय की तरफ से आते हैं। कई जगह प्रधानमंत्री या प्रधानमंत्री कार्यालय को स्पेशल टीम्स बनानी पड़ती हैं ताकि काम समय पर पूरा हो जाए। कई बार राज्य सरकारों को निर्देश भी दिया जाता है, लेकिन कई बार यह देखा जाता है कि राज्य सरकार के लचर रवैये के कारण कई परियोजनाएं अधर में लटक जाती हैं। इसलिए प्रधानमंत्री कई बार राज्य सरकारों पर बहुत खुलकर भरोसा नहीं करते और इसके लिए वो अपनी टीम बनाते हैं। उत्तराखंड में ऐसी कौन सी परियोजना है जिसके लिए प्रधानमंत्री ने नई टीम गठित की है और राज्य सरकार के अधिकारियों पर या कहें राज्य सरकार के नेतृत्व पर पूरा भरोसा प्रधानमंत्री ने नहीं किया है? क्या है पूरा मामला, मैं आपको बताऊंगा। नमस्कार, मैं हूं Manmohan Bhatt. पिछले तीन चार दिन में अलग-अलग जगह से एक ही खबर आई। खबर थी बद्रीनाथ धाम के पुनर्निर्माण की। सबसे पहले तो प्रधानमंत्री कार्यालय में तैनात मंगेश घिल्डियाल खुद आकर दौरा करते हैं बद्रीनाथ धाम का। बद्रीनाथ धाम में क्या-क्या विशेष काम किए जाने हैं उसका एक खाका तैयार किया जा चुका है और उस खाके में अब इंप्लीमेंटेशन का समय आ गया है। कैसे वो कार्यों का इंप्लीमेंटेशन होगा, कैसे समय पर पूरा होगा, पूरी कार्य योजना तैयार हो चुकी है और प्रधानमंत्री कार्यालय इस कार्य योजना पर बहुत गंभीरता से काम कर रहा है। इसके लिए ही उन्होंने अधिकारियों की एक टीम बनाई है। उस टीम का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है मंगेश घिल्डियाल। मंगेश घिल्डियाल टिहरी, रुद्रप्रयाग और बागेश्वर में जिलाधिकारी रह चुके हैं और उनके काम को देखते हुए प्रधानमंत्री कार्यालय ने उन्हें अपने यहां आने का सीधा-सीधा संदेश भेजा था और उसके बाद से मंगेश घिल्डियाल प्रधानमंत्री कार्यालय में ही तैनात हैं और बद्रीनाथ धाम के रिस्ट्रक्चरिंग के काम को वो देख रहे हैं। प्रधानमंत्री कार्यालय में तैनात रहे एक और वरिष्ठ आईएएस अधिकारी हैं रहे हैं जिनका नाम है bhashkar khulbe. Bhashkar khulbe अब रिटायर हो चुके हैं। रिटायर होने के बाद प्रधानमंत्री कार्यालय ने उनको एक बार फिर से सलाहकार के पद पर नियुक्त कर दिया था, लेकिन वहां से भी उनका जब काम पूरा हो गया तो bhashkar khulbe देहरादून आ गए और यहां पर उन्हें पर्यटन विभाग में ओएसडी बना दिया गया है। उत्तराखंड के पर्यटन विभाग में अब bhashkar khulbe की तैनाती हो गई है। वो वहां पर बतौर ओएसडी भी होंगे और अपनी सलाह से पर्यटन विभाग को और मुख्यमंत्री कार्यालय को सीधा-सीधा अवगत कराएंगे। लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि bhashkar khulbe की जो तैनाती हुई है वो वास्तव में सीधा-सीधा बद्रीनाथ धाम के पुनर्निर्माण के कामों को देखने के लिए, मॉनिटर करने के लिए की गई है। लेकिन यहां पर एक बड़ा सवाल होता है, राज्य सरकार चलती है, राज्य सरकार में कई बड़े ओहदेदार होते हैं, कई बड़े पदाधिकारी होते हैं, राज्य सरकार में कई बड़े अफसर होते हैं। इन अफसरों पर सीधा-सीधा प्रधानमंत्री कार्यालय क्यों विश्वास नहीं कर रहा है, ये सवाल कई लोग पूछ रहे हैं। और क्यों प्रधानमंत्री कार्यालय विशेष अफसरों की तैनाती विशेष परियोजनाओं के लिए करता है। कुछ समय पहले तक केदारनाथ धाम पर विशेष रूप से प्रधानमंत्री और उनकी पूरी टीम का पूरा ध्यान था। केदारनाथ के महत्वपूर्ण कामों को पूरा किया जा चुका है और अब वहां पर दूसरे चरण के कामों को किया जा रहा है। प्रधानमंत्री चाहते हैं कि जिस तरीके से केदारनाथ भव्य और दिव्य रूप में अब दिखाई देने लगा है, वैसी ही भव्यता, सुंदरता, दिव्यता बद्रीनाथ धाम में भी दिखाई दी जाए। इसके लिए उन्होंने एक मास्टर प्लान तैयार किया हुआ है, लेकिन उन्हें ऐसा लगता है कि इस मास्टर प्लान को एग्जीक्यूट करने की जो पावर है वो राज्य सरकार के पास शायद उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए, या कहें कि उतनी काबिलियत शायद नहीं है जितनी होनी चाहिए। इसीलिए प्रधानमंत्री ने सीधा हस्तक्षेप करके पहले तो केदारनाथ धाम के पुनर्निर्माण का काम पूरा किया और अब बारी है बद्रीनाथ धाम की, और इसके लिए टीम बनाई गई है। कुछ राज्य सरकार के अधिकारियों को प्रधानमंत्री कार्यालय में तैनाती दी गई है और जो लोग प्रधानमंत्री के विश्वास पात्र रहे हैं उन्हें भी उत्तराखंड भेजकर मॉनिटरिंग की एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी सौंपी गई है। वैसे सिर्फ उत्तराखंड अकेला राज्य नहीं है जहां पर किसी भी परियोजना को पूरा करने के लिए प्रधानमंत्री कार्यालय विशेष लोगों की एक टीम बनाता है। कई और राज्यों में भी इसी तरीके की टीम बनाई जाती है, लेकिन ये आमतौर पर तब ही होता है जब राज्य सरकार के अधिकारियों पर या राज्य सरकार के नेतृत्व पर प्रधानमंत्री या प्रधानमंत्री कार्यालय पूरी तरीके से भरोसा नहीं कर पाता। अब देखना यह है केदारनाथ की तरह बद्रीनाथ धाम कब भव्य रूप में नजर आती है और जिन अधिकारियों को जिम्मेदारी सौंपी जाती है वो अधिकारी अपना काम किस तरीके से ठीक कर पाते हैं और प्रधानमंत्री को किस तरीके से वो सूचित कर पाते हैं। bhashkar khulbe 2023 फरवरी तक उत्तराखंड के साथ जुड़े रहेंगे और इस दौरान ये देखना होगा कि पूरे शीतकाल के दौरान जो प्लान बन रहे होंगे वो कैसे एग्जीक्यूट हो रहे होंगे और कैसे वो प्रधानमंत्री कार्यालय को अपनी रिपोर्ट समय-समय पर उपलब्ध कराते रहेंगे। साथियों, आज की हमारी इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। अगली रिपोर्ट में आपसे एक बार फिर मुलाकात होगी, लेकिन जाने से पहले दो विशेष आग्रह है हमेशा की तरह। अगर इस चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लीजिए और ये रिपोर्ट अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, इसे शेयर करके अपने मित्रों तक ज़रूर पहुंचाइए। नमस्कार।